नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूटूब चैनल सेहत साथी में आज हम आपके लिए लेकर आये हैं डाबर का आउला चुरन चलिए जानते हैं आउला चुरन के बारे में वैसे तो आउले से बने आचार मुरब्य को हम लोग बड़े चाव से खाते हैं लेकिन इसके कई ओसदिये गुन हैं खास कर आउला से बनाया जाने वाला आउला चुरन का इस्तेमाल सरीर की कई परिसानियों से निजात पाने के लिए किया जाता है आउला पाउडर या चुरन आपकी सेहत के अलावा बाल और त्वाचा के लिए भी बहुत उप्योगी माना जाता है वजन कम करने के लिए आउले के सेवन करने से इसमें पाये जाने वाला एथनॉलिक नामक में जोगिक इस योगिक में फैट को कम करने वाला और एंटी अक्सिडेंट गुन पाये जाता है इसके इनी गुनों के काहन बढ़ते हुए वजन को नियंतरित किया जा सकता है इसके सेवन से अत्रिक्ट फैट को बर्न भी किया जा सकता है पाचन के लिए फैदेमा आमला एक फल है जो कई सारे फैदों से भरपूर है या पाचन के लिए परभावकारी माना गया है इसमें फाइबर की अच्छी मात्रा होती है फाइबर पाचन तंत्र को मजबूत बनाता है और कबज जैसी पेट संबंदित बीमारियों को भी ठीक करता है लिवर को स्वस्त रखने के लिए आमला का सेवन बहुत जरूरी है हम मारे तर्द निवारक दमाय खाने एंटिबाइटिक्स और सराप के सेवन से लिवर में बिसायले पदार्थों का निर्मान होता है आमला के सेवन से लिवर को इन बिसायले पदार्थों से छुटकारा दिलाकर लिवर को हम स्वस्त रख सकते हैं मदुमे को नियंत्रित करने के लिए आवला के रोजाना सेवन से रक्त में मवजूद गुलुकोज के अस्तर को कम कर मदुमे को नियंत्रित किया जा सकते हैं इस लिए इसके सेवन से आपकी हडियों का विकास और हडिया मजबूत होती है या आपकी रोग परतिरुधर्प छंता बढ़ाता है विटामिन C के गुल होने के चलुद आखों की वर्थी बढ़ाता है इसका उपयोग मोतिया बिल्के उधिजार के लिए भी किया जाता है आवला में सबसे बहत्रें एंटी एजिक गूर होते हैं जो तवच्चा को पुड़ा होने से रोखने में मुदद करते हैं इसका उपयोग मुहासे और अन्य तवच्चा समस्यानों में भी किया जाता है आवले का उपयोग बालों को समय से पाले सफेद होने से रोखने में बालों को मजबूत बनाने में और उसी को खतम करने के लिए किया जाता है आवला में विभीन प्रोशक तत्व होते हैं माइस्चर, केलोरी, हाइबर, रोटीन, हैट, आर्बोहाइडेर, विटामिन B1, B3, C, केल्सियों, आयरों, फास्पोरस, इत्यादी, सेवन विधी आप इसका सेवन एक से दो चमच पाने के साथ या अपने चिकित सक के अनुसार कर सकते हैं आप इस आमला चुरन को ओनलाइन या फिर अपने नजदी की मेडिकल एस्टोर से भी मंगवा सकते हैं